हेल दोस्तो एक बद्वारे से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चनल विवेक राना स्टॉक्स पर दिल से तो भूल कर भी और गलती से भी इस स्टॉक को मत बेचना ठीक है लगातार अर्बो और क्रोडो का माल FII और DII घर लेके जा रहे हैं तो दोस्तो आप क्यो पीछे हो और आज यह स्टॉक अल्मोद 6% के आसपास अब था और एक अच्छी कंपनी है काफी बढ़िया कंपनी है राइट जिस स्टॉक के में बात कर रहा हूं ठीक है शेर करूंगा उसका लेटेस चार्ट व्यू अगर आपके पास स्टॉक है और आपको यह स्टॉक क्य अगर आप शेर करते हो फेजुक पे तो इस संडे एक क्लास होने वारी है फ्री अप कोस्ट जिसमें आपको पार्टिसिपेशन के लिए वीडियो को शेर करना बस इतना काम कर दो आप उसमें एन्रोल हो जाओगे फ्री अप कोस्ट और साथ में मेरी आईडिये विया स्टॉ स्टॉक का नाम और इसके पी एंडिल कैसे है तो दोस्तों जिस स्टॉक की में बात कर रहो आप स्टॉक स्की में देख सकते हो स्टॉक का नाम अभी आपको शेर करूंगा पहले हाप पहले स्टॉक के बाले समझे लो क्योंकि बहुत सारी लोग स्टॉक को वीडियो पुरा देखें जाते वीडियो अभी के भी छोड़ देते हैं तो इसलिए थोड़ा सबर करो स्टॉक का नाम यह आपको बथाऊंगा तो दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में जो आज स्टॉक में ट्रेडिंग होई है अल्मोस्ट साड़े तीन करोड के आसपास क्वांटिर टे ठीक है यह लोग जो घर लेके गए यह कोई आपका रिटेल तो इतनी क्वांटिटी घर लेके नहीं जा सकता है ओपिएस्टी बात है एफ आई और डी आई आई नहीं बाहे किया होगा एटीन परसेंट के आसपास निकल के आता है अगर आप इस पैसे लाग को मल्टिप्ला और रुपे 850 रुपे से तो भाई अर्वो रुपे 100 क्रोड से भी जादा का अमाउंट डिकल के आता है ठीक है अगर बिलीब नहीं होता खुद करके देख लो आपको पता चल जाएगा और मैं क्यों कहा रहा हूँ कि लगातार FII, DII माल उठा रहे है दोसों देखो बहुत इसा लगा सके और CNC ओर में घलेके जा सके ठीक है छोटा मोटा लेके जाएगा 10 क्वंटेटी 100 क्वंटेटी इससे जादा मुझे नहीं लगता कि लेके जा पाएगा ठीक है तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि FII और DII नहीं इन्वेस्मेंट करी है अगर आपने स्टॉक में अगर यह तो भाई भूल कर भी स्टॉक को मत बेचना ठीक है लॉंग टर्म पॉर्फूलियो के लिए काफी बढ़िया यह स्टॉक है अभी शेर करूंगा इसके पी एंडल प्रॉफिन लोग और साथ में सेरूलिक पैटन पहले आपको दिखाता हूँ मेरा मंतली डिवरी प यह कुष्छा हिए और दोसर देख सेकते हुए जो डिवरी पर्षेंटेज रोजाना बढ़ रहा है ठीक है पहले तेरा परशेंट है भी परसेंट हुआ फिर बीस परशेंटके बाद एट की चौदा परसेंट और द्वारा से सत्रा परसेंट हो तो रोजाना करोडो अर्बो रूपे की कॉंटिटी लोग घर लेके जा रहे हैं यह लोगों का मतलब मेरा इंस्ट्यूशन से है ठीक है कोई रेटेल से नहीं है ठीक है तो FII और दबा के स्टॉक में बाइंग कर रहे है तगडी बाइंग कर रहे है ठीक है तो आप यह तो हो गया कि सच में हाँ FII और लगातार करोडो की कॉंटिटी घर लेके जा रहे है तो आपको भी स्टॉक में डेफिनिटी इन्वेस्मेंट करना चाहिए तो दोस्तों स्टॉक का नाम रिवील करने से पएले आपके साथ शेह करता हूँ कमपनी के सिरोल्डिक पैटन की किसी का पैसा लगा हुआ है तो आप स्कीमें देख सकते हैं सिरोल्डिक पैटन मेंने खोला हुआ बाइस परसेंट के आसपास आप दिसमर क्वाटर में प्रमोटर के होल्डिंग थी और 16 परसेंट के आसपास आपका FII का पैसा लगा हुआ है और 25 परसेंट के आसपास आपके DII मुचल फंड का पैसा लगा हुआ है और मात्र 22 परसेंट के आसपास आपके रिटेल का पैसा लगा हुआ है उसने में आपको लगतार बोलते रहता हूँ फुल पावर के साथ स्टॉक को बाया करा करो अगर प्रमोटर, FII और DII के इन्वेस्टमेंट जिस स्टॉक में 60 से 70% के आसपास हो तो टेफिनेटी आप स्टॉक को लॉंग टरम के लिए होल्ड कर सकते हैं और दोस्तों इसमें जो रिटेल की होल्डिंग है मातर 25% से भी नीचे है तो बहुत बढ़िया है जिस स्टॉक में रिटेल की होल्डिंग 25% से नीचे होती है उस स्टॉक को मैं लॉंग टर्म फूटफूरिक लिए अच्छा मानता हूँ तो ये फिरी एडवाईस और फिरी टिप दे दिये मैंने जो स्टॉक मार्केट में बिगनर है और जो नहीं आए ठीक है तो भाई आप लेट ना करते बे बहुत लोगों का एकसाइटमेंट हो रही कि स्टॉक का नाम क्या वो तो बताओ भाई तो देखी दोस्तों स्टॉक का नाम ये रहा जिया दोस्तों स्टॉक की मैं बात कर रहा हूं € थीक है डैफेनलिडींट स्ट्राव में रखो आज स्टॉक अल्मोस् 5% के आसपस अब था current price चल भाई balr का formation करते उपर जा रहा है मतलब 704 रुपे का सपोर्ट लेकर लगाता उपर जा रहा है अगर आप दिहान से देखोगे तो स्टॉक लगाता तीन बार सपोर्ट लिया सासो रुपे के आसपर तो मतलब 700 रुपे के आसपर स्टॉक का एक लॉंग टरम बेज बन चुका सपोर्ट अगर आप चाओ तो स्टॉक को साससु रुपे के निचे का स्टॉपास लगा कि स्टॉक में होल्ड कर सकते हो ठीक है अगर बात करते हैं शिक्स मन्त के चार्ट का जो आप ब्रेकाउट पोइंस्त में है मतलब स्टॉक ने आज जो मुमेंट डिखाईए जो रैली मुझे ल स्टॉक ओलेडी 253 रुपे से 850 रुपे हो गया और इसे आपको पता है टाटा के जब से कोबिट हुआ है टाटा स्टॉक्स ओलेडी तीन तीन चार्जर गुना हो चुके हैं ठीक है टाटा के जो भी गुरूप के शेयर है अगर बात करता है पांस सल के चार्ट की दो सब अच्छा कासा बेकाउट हुआ है ठीक है 734 के आपको आपको अराम से आप 900 रुपे के टागेट दिखा सकता है ठीक है अगर बात करता हूं हो और रजिस्टन्स की तो देख लाता है कि इसके फ्रदर रजिस्टन्स क्या है तो आप देखते हो स्क्रीन में इसके जो फ्रदर रेटिंग है उसको इंक्रीज करें रेज किया है तो इस यह कुछ रीजन से जिसपर लगातार न्यूज में और चर्चा में आ रखा है और जो लगातार भाग रहा है ठीक है तो डेफिनेटली भाई अगर इतनी बड़ी रेटिंग एजनसी बोल रही कि स्टॉक का टार्गे लगातार मुझे लगता है इस महीने अपरेल के महीने में इस इस्टे आप्रेल कर सकता है जैसे उसने दिखाई दिया साइन की वही आउट परफॉर्म करने वाला है तो अगर आप सोच रहे हो कि अपरेल महीने में किस सेक्टर को नजर रखा जाय तो भाईया वह होगा स्ट सेक्टर अगर बात करता हो company के पीएंडल टार्टसिल के पीएंडल के बारे में तो भाया company के पीएंडल काफी गजब है December quarter में company ने काफी गजब के performance दी है मैं आपको profit दिखायाता हूँ एक बार तो उस आप देख सकते हो स्क्रीन में जो company का market cap है एक लाग करोड से भी उपर का market cap है अगर dividend company अच्छा खासा आपको एक परसेंट के आसपास dividend दे रही है और बात करता हूँ सीधा मैं इसके profit and loss की दरफ ठीक है जो इसका profit है वो बढ़ रहा है operating profit अगर बात करता हो net income की तो दोस्तों net income बहुत जबरदस्त आया है इसके December quarter में देख से तो दोस्तों 3600 करोड के आसपास का company ने profit दिखाया है books में और उससे पहले मात्र 1500 करोड का profit था और दोस्तों देख सकते हो earning for share में कितना बड़ा इज definitely एक अच्छे results देखने को मिल सकते हमारे और मैंने आपको पहले ही बद्दा दिया company के जो सेरुल्डी pattern है वो गजब का है भाई definitely आप stock को रड़ा में रख सकते हो definitely भाई इस stock को आपको वेचना नहीं है अगर आपने stock को hold किया यह stock long term portfolio में आपके पास हो नहीं चाहिए अगर आप stock market में beginner हो तो definitely भाईया portfolio बनाओ long term के लिए ठीक है तो भाई इस वीडियो में इतना ही कुछ समझाया है तो like, share, subscribe करना ना भूलना हो साथ में share कर दो facebook में अभी के हैंड